नमस्कार दोस्तों, हम कर रहे हैं इंजीनियरिंग थर्मोडायनेमिक्स में। बड़ा ही फंडामेंटल क्वेश्चन है, बेसिक है। An engine drives an electric generator and 8% of its power is lost in the transmission to the generator. आप लोगों ने दोस्तों डीजी सेट देखे होंगे, diesel generator set. उसमें एक तरफ इंजन रहता है और वो शाफ्ट को घुमाता है और वही शाफ्ट आपके जनरेटर या अल्टरनेटर जिसे कहते हैं उसको घुमाता है। तो उसमें जो मैग्नेटिक फील्ड आपस में कटती हैं और उस मैग्नेटिक फील्ड के कटने से इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है। उसी का जिक्र हो रहा है इस प्रश्न में कि इंजन जो है वो 8% जो है अपनी एनर्जी लॉस कर देता है ट्रांसमिशन में। The generator has an efficiency of 95% और जनरेटर की जो एफिशिएंसी है 95% है। और जनरेटर से जो आउटपुट निकलता है, इलेक्ट्रिकल आउटपुट, वो निकलता है 230 वोल्ट और करंट है 60 एम्पीयर। आप जानते हैं दोस्तों पावर क्या हो जाएगी, वी आई दो सौ तीस गुणे साठ, thirteen point eight, ten to power three से हम डिवाइड करके किलोवाट बना लेते हैं इसको। आमतौर पर किलोवाट में ही चलता है दोस्तों, क्योंकि बड़ी सुटेबल यूनिट है किलोवाट। आपके बिजली के बिल भी किलोवाट आवर में आते हैं। Generator has an efficiency of 95%, तो इसके कारण दोस्तों जो पावर इनपुट मिला होगा जनरेटर को इंजन से, वो मिला होगा 13.8 डिवाइड बाई 0.95, 14.53 किलोवाट। ये तो मिला होगा दोस्तों जनरेटर को, इतना मिला होगा और इसका इसने 95% 13.8 किलोवाट जनरेट कर दिया जनरेटर ने। इसके अलावा दोस्तों जो इंजन है हमारा, इंजन भी 8% एनर्जी लूज कर देता है ट्रांसमिशन में। तो 8% एनर्जी यानी कि 92% आप कह सकते हैं जो है वो है इतना 14.3 किलोवाट, और 0.92 से अगर डिवाइड कर देंगे तो हमें मिल जाएगा जो इंजन से पावर आउटपुट एक्चुअल में निकला है दोस्तों 15.79 किलोवाट। इतना दोस्तों इंजन जनरेट करता है और फिर 8% एनर्जी लूज कर देता है जनरेटर तक जाने में, और जनरेटर की जो है वो 95% एफिशिएंसी है। तो एफिशिएंसी का आप कंसेप्ट यहाँ से समझे कि किस प्रकार एफिशिएंसी काम करती है। मान लीजिए दोस्तों ये जनरेटर है और ये आपका इंजन है, और इंजन दोस्तों कुछ एनर्जी लूज कर देता है, लॉस्ट। ये इतना, इतना दोस्तों इंजन ने जनरेट किया, उसमें से कुछ एनर्जी लूज कर दिया।
और जनरेटर जो है फाइनल 13.8 किलोवाट बनाता है। करीब 8 परसेंट लूज कर दिया और जनरेटर की भी कुछ एफिशिएंसी है। तो इंजन ने इतना भेजा 15.8 किलोवाट करीब, और करीब करीब दो किलोवाट आपका नुकसान हो गया दोस्तों एफिशिएंसी और लॉस में, और आपको 13.8 किलोवाट मिला है। धन्यवाद।